फ्रेंड्स, मेरा नाम है राज एंड आप सभी लोगों का वेलकम है हमारे यूट्यूब चैनल LUCKY RJ में। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं, जैसा कि दोस्तों आप सभी लोगों ने वीडियो के थंबनेल में देख ही लिया होगा, digital village के बारे में। अगर दोस्तों आप लोग एक कॉमन सर्विस सेंटर संचालक हो, यानी कि एक csc vle हो, तो दोस्तों आप सभी लोगों को पता ही होगा कि digital village क्या होता है, ये कितना बड़ा प्रोजेक्ट होता है एंड दोस्तों digital village का काम किन किन csc vle को मिलता है। अगर दोस्तों आप लोग को ये सारी चीज़ें पता नहीं है कि digital village के अंतर्गत कॉमन सर्विस सेंटर कौन-कौन से सर्विसेज को एक्सेस कर पाते हैं, digital village का प्रोजेक्ट मिल जाता है तो वो कौन-कौन से सर्विस कर पाते हैं, इसकी जानकारी अगर आप सभी लोग को नहीं है तो चलिए मैं सबसे पहले बता देता हूं कि digital village के अंतर्गत csc vle कौन-कौन से सर्विसेज को कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे मैं आप लोगों को पूरा लाइव टू लाइव बताने वाला हूँ एंड दोस्तों online तरीका बताने वाला हूँ कि आप लोग digital village में online तरीके से अपना रजिस्ट्रेशन किस प्रकार से कर सकते हो अगर आप लोग एक कॉमन सर्विस सेंटर संचालक हो। साथ दोस्तों हमारे डीएसके ग्रुप में एक लिंक भी आया हुआ है एंड दोस्तों एक नोटिफिकेशन भी आया हुआ है एंड एक लेटर भी आया हुआ है जिसके अंतर्गत दोस्तों digital village का जो प्रोजेक्ट है उसको फिर से स्टार्ट कर दिया गया है। तो जितने भी csc vle हैं अब दोस्तों आप लोग digital village में वर्क कर सकते हो एंड दोस्तों digital village का प्रोजेक्ट सभी csc vle को मिल सकता है। इस वीडियो को आप सभी लोग को लास्ट तक जरूर देखना है। सबसे पहले दोस्तों मैं आप सभी लोग को बता दूं कि digital village का प्रोजेक्ट क्या-क्या सर्विसेज आप सभी लोगों को प्रोवाइड करता है csc vle को। सबसे पहला नंबर दोस्तों जितने भी प्रकार के गवर्नमेंट के सर्वे वगैरह की काम आती है जो हाउस होल्ड की होती है, यानी कि घर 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 जाके, अ, सर्वे करना जिसमें कि काफ़ी बेहतरीन कमीशन होता है, उस सर्वे का काम digital village के अंतर्गत ही होता है। एंड दोस्तों जितने भी csc vle हैं आप सभी csc vle को सर्वे का काम मिलेगा। आप लोग को ट्रिपल सी सर्टिफिकेट के बारे में पता ही होगा, तो नाइलेट ही कंडक्ट करवाती है ट्रिपल सी सर्टिफिकेट। एंड दोस्तों ये एक गवर्नमेंट की सर्टिफिकेट होती है जिसके अंतर्गत दोस्तों अगर आप लोग को digital village का प्रोजेक्ट मिल जाता है csc vle को या digital village का वर्क मिल जाता है आप सभी लोगों को, तो दोस्तों आप लोग नाइलेट फैसिलिटेटर सेंटर ओपन कर सकते हो जिसके अंतर्गत से बहुत सारे गवर्नमेंट सर्टिफिकेट्स आप लोग अपने एग्जामिनेशन सेंटर में दिलवा सकते हो लोगों को। होगा कि ऑल ओवर इंडिया में सोलर प्लांट लगाए गए थे, वो digital village के अंतर्गत लगाए गए थे। जितने भी गली मोहल्ले गांव में आप लोग सोलर देखते हो जहां पे कि चौबारों में लगाया हुआ होता है सोलर, वो दोस्तों digital village के अंतर्गत ही हुआ था। एंड दोस्तों digital village के अंतर्गत ही वो सोलर प्लांट लगे गए थे, ठीक है। साथ ही साथ दोस्तों अगर अभी भी आप लोग को समझ में नहीं आ रहा है कि digital village का प्रोजेक्ट कौन-कौन से सर्विसेज प्रोवाइड करता है, तो आप सभी लोग को यहाँ पे कॉर्पोरेट के ऑप्शन पे आना है, H D option, H D F C के ऑप्शन पे आना है, ठीक है। एच डी ऑप्शन के आते ही यहाँ पे अबाउट digigaon आप लोगों को रीड मोर के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। यहाँ सर्विस एक्सेस इन digigaon आप लोग को कौन-कौन से सर्विस एक्सेस कर पाओगे, जैसा कि आप लोग देख सकते हो internet connectivity through wifi and F T T H, यानी कि दोस्तों अगर आप लोग को digigaon का प्रोजेक्ट मिल जाता है, यानी कि digital village का प्रोजेक्ट मिल जाता है, तो आप लोगों को फ्री में वाईफाई कनेक्शन लगाया जाएगा आप लोग के कॉमन सर्विस सेंटर में, आप लोग के पंचायत में, क्योंकि दोस्तों digital village का प्रोजेक्ट है वो पंचायत से ही आप सभी लोगों को करना पड़ेगा। एफ टी टी एच कनेक्शन बिल्कुल फ्री में लगाया जाएगा। एजुकेशन की सारी सर्विसेज आप लोग कर पाओगे। अगर csc में जितने भी प्रकार के गवर्नमेंट के सर्विसेज होते हैं या बड़े बड़े प्रोजेक्ट होते हैं जो गवर्नमेंट लॉन्च करती है वो डिजिटल गाँव के अंतर्गत ही लोगों को प्रोवाइड की जाती है। अगर आप लोग एक csc vle हो तो digital गाँव project में काम कर सकते हो, उसका यूजर आईडी एंड पासवर्ड ले सकते हो बहुत ही आसानी से। तो दोस्तों यहाँ पे मैं बता दूं कि हमारे डीएसके ग्रुप में एक लेटर आया हुआ है, जिसमें वीएलई भाइयों को बताते हुए बहुत खुशी हो रही है कि भारत सरकार द्वारा अपने जिले में प्रत्येक ब्लॉक में केवल 10 ग्राम पंचायतों को डिजिटल गांव बनाने के लिए डेटा मांगा गया है। सभी विलेज, सभी वीएलई को अपने ग्राम पंचायत को डिजिटल गांव बनाना चाहते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा लाभ कमाना चाहते हैं। जल्द से जल्द अपना डेटा दे। यह सुविधा पहले आओ पहले पाओ के आधार पर मिलेगी। नीचे दिए गए गूगल फॉर्म को डिटेल भेजने से पहले कुछ मापदंड आप सभी लोग पढ़ ले, ठीक है, कि अगर आप लोग csc vle हो और आप लोग ऑनलाइन करना चाहते हो उससे पहले कुछ चीज़ें हैं उसको आप सभी लोग को देख लेना है। नीचे दिए गए प्रक्रिया गांव पास होने के बाद करनी है। वीएलई को कम से कम 5 कंप्यूटर एक लैब बनानी है। अगर आप लोग डिजिटल गांव में काम करना चाहते हो, अगर आप लोग को मिल जाता है काम तो आप लोग को 5 कंप्यूटर खरीदने पड़ेंगे एंड आप लोग को एक लैब बनाना पड़ेगा। आप लोग को अपने जो csc center है उसको नारंगी रंग से कलर करना पड़ेगा, केंद्र को पेंट करना पड़ेगा, ठीक है। आप लोग के ग्राम पंचायत में ही होना चाहिए, ठीक है। वीएलई डिजिटल सेवा पोर्टल का ट्रांजेक्शन करता हो, केंद्र केवल ग्रामीण क्षेत्र में होना चाहिए और शहरी क्षेत्र में नहीं होना चाहिए। वीएलई के पास पर्याप्त जगह होनी चाहिए। डेटा केवल उचित उचित फॉर्मेट में ही होना चाहिए, संपूर्ण कोड के साथ। यानी कि दोस्तों यहाँ पे दो लिंक दिया गया है, एक गवर्नमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट का एंड दूसरा एक गूगल फॉर्म दिया गया है। तो दोस्तों यहाँ पे मैं गूगल फॉर्म को चलिए ओपन कर देता हूँ। ये रहा गूगल फॉर्म एंड ये दोस्तों गवर्नमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट। यहाँ पे दोस्तों आप लोग साफ साफ देख सकते हैं लोकल गवर्नमेंट डायरेक्टरी, यानी कि दोस्तों यहाँ से आप लोग को अपने स्टेट का, अपने पंचायत का कोड मिलेगा एंड आप लोग को गूगल फॉर्म में ये सारे कोड को फिलअप करके आप लोगों को अपना वीएलई रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। सबसे पहला नंबर दोस्तों आप लोग को गवर्नमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट पे आना होगा। यहाँ से आप सभी लोगों को अपने स्टेट का सिलेक्शन करना होगा। यहाँ से आप सभी लोगों को अपने डिस्ट्रिक्ट का सिलेक्शन करना होगा। कैप्चर को फिल कीजिएगा एंड गेट रिपोर्ट के ऑप्शन पे आप सभी लोगों को क्लिक कर देना है। डिस्ट्रिक्ट में जितने भी ब्लॉक हैं वो सारे का कोड यहाँ पे आप लोगों का आ जाता है। State code, district code, sub district code, village code, ये सारे कोड यहाँ पे आप सभी लोगों को दिख जाएगी। ग्राम पंचायत कोड जैसा कि आप लोग यहाँ पे साफ साफ देख सकते हो, ठीक है। इसके बाद दोस्तों आप लोग को गूगल फॉर्म को ओपन करना है। यहाँ पे सबसे पहला नंबर स्टेट नेम आप सभी लोगों को डालना है, स्टेट कोड डालना है, डिस्ट्रिक्ट नेम डालना है, अपना डिस्ट्रिक्ट कोड डालना है, ब्लॉक नेम डालना है, ब्लॉक कोड डालना है, ग्राम पंचायत का नेम डालना है, ग्राम पंचायत का कोड डालना है। अब कोड आप लोगों को जैसे मैंने पहले ही बता दिया कहाँ से मिलेगा, इस वेबसाइट में मिलेगा। वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे, ठीक है। अपने विलेज का नेम डालिएगा, विलेज का कोड डालिएगा। इसके बाद दोस्तों विलेज का पॉपुलेशन कितना है, कितनी आबादी है आप लोग के विलेज में, उसको भी डालना है। अपना नाम डालना है, वीएलई का नेम, इसके बाद वीएलई की CSC आईडी डालनी है, वीएलई का मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी और रिमार्क में आप सभी लोगों को CSC यहाँ पे टाइप करना है एंड सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करते ही अगर दोस्तों आप लोग पहले रजिस्ट्रेशन कर देते हो या दोस्तों अगर आप लोग को जो डिजिटल सेवा पोर्टल है इसको दोस्तों चेक किया जाएगा। अगर आप लोग की ट्रांजैक्शन अच्छी है, आप लोग गवर्नमेंट की सर्विसेज करते हो या लोगों को अच्छी सर्विसेज प्रोवाइड करते हो, तो दोस्तों आप लोग को ये जो डिजिटल गांव है या digital village का जो प्रोजेक्ट है ये आप सभी लोगों को मिल जाएगा। एंड दोस्तों आप लोग इसका यूज़र आईडी एंड पासवर्ड आप लोग को ईमेल आईडी में पता चल जाएगा, आप लोग के डिस्ट्रिक्ट मैनेजर के द्वारा आप सभी लोग को पता चल जाएगा। आप लोग इसका यूज़र आईडी एंड पासवर्ड को डालोगे, लॉगिन करोगे। इसके बाद दोस्तों आप लोग जितने भी प्रकार सर्वे के प्रोजेक्ट आएगी या जो भी प्रोजेक्ट आएगी आप लोग को नोटिफिकेशन मिल जाएगा इसको user ID and password login करते ही। एंड दोस्तों आप लोग वो सारे सर्विसेज को एक्सेस कर पाओगे, लोगों को अच्छी सर्विसेज प्रोवाइड कर पाओगे। मैं बता दूं अगर आप लोग को भी online registration करना है, आप लोग को अपने डीएसके ग्रुप में ज्वाइन होना पड़ेगा जो कि डिस्ट्रिक्ट मैनेजर ही करते हैं। आप लोग को सबसे पहला नंबर अपने डिस्ट्रिक्ट मैनेजर से कॉन्टैक्ट कीजिए, वो आप लोग को ग्रुप में जोड़ेंगे। इसके बाद दोस्तों इसी प्रकार से आप लोग का डिजिटल गाँव का लिंक आएगा, आप उसमें डाल के आप अपना digital village में online registration कर सकते हैं। ये दोस्तों हमारे डिस्ट्रिक्ट के द्वारा आया गया था, हमारे स्टेट के द्वारा आया गया था, इसलिए दोस्तों मैं इस गूगल फॉर्म का लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में नहीं डाल पाऊंगा। आशा करता हूँ इस वीडियो में काफ़ी अच्छी जानकारी मिली होगी। मिलते हैं दोस्तों और एक नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए टाटा एंड गुड बाय।